गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो चलिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में एक और क्वेश्चंस करते हैं और ये जो क्वेश्चंस है आपको Elimination Of TrigonometricRatios जो चैप्टर नंबर 13 आर एस अग्रवाल से चल रहा था, ठीक है, और लास्ट टॉपिक भी है, तो इसमें क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं हम लोग। फिर देखिए इसमें गिवन क्या है आपको, if sine theta plus cos theta is equal to m, ये गिवन है। Sec theta plus cosec theta is equal to n, ये भी गिवन है। Sec theta plus cosec theta is equal to n है, ठीक है। प्रूव करना है n into m square minus one is equal to two m, ये प्रूव करना है, ठीक है। तो ये जो आपको सॉल्यूशन डाल करके आप क्या कर लीजिएगा, जो गिवन है ये दोनों गिवन को लिख लीजिएगा। तो फिलहाल हम आपको सॉल्यूशन से स्टार्ट करते थोड़ा सा गिवन को नहीं लिखते हैं, ठीक है, आप लिख लीजिएगा, ओके। तो यहाँ पे देखिए, हाँ चलिए इसको एल एच एस को लेकर के चलते हैं, एल एच एस को थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। देखिए क्या होता है, एकदम सिंपल है, इसको सॉल्व करके दिखा देते हैं आपको। एल एच एस में क्या है, n into m square minus one, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस में आप गिवन जो होता है उसी में स्क्वायरिंग क्यूबिंग करके आप प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन में जो एल एच एस है उसको सॉल्व करते हैं, उसमें उसमें क्या करेंगे, एम और एन का वैल्यू पुट कर देंगे। तो ये भी इजी मेथड है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है आपको कि एन का वैल्यू, ठीक है, तो एन का वैल्यू क्या है यहाँ पे, sec theta plus cosec theta है ना, एन इज इक्वल टू क्या है आपको, sec theta plus cosec theta, clear है। ये एन का वैल्यू है, ब्रैकेट में डाल दिए। फिर इनटू है तो यहाँ चलिए बिग ब्रैकेट का यूज कर लेते हैं, क्यों, क्योंकि m का वैल्यू भी पुट करना है। तो m का वैल्यू जो है वो है आपको m का value sine theta plus cos theta. अब यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट यूज कर लेंगे, इसलिए बिग ब्रैकेट डाल दिए। देखिए ये जो ब्रैकेट है ना, ये इसके जगह हमने लार्ज ब्रैकेट का यूज़ कर लिया, ठीक है। फिर m का वैल्यू डाल दिया, अब m का स्क्वायर तो स्क्वायर कर दिए। अब यहाँ पे माइनस जो वन है इसको डाल देंगे, बस इसको आपको सिंप्लीफाई कर देना है, क्वेश्चन बन जाएगा। थोड़ा सा ही बीच में आपको थोड़ा ध्यान रखना है। अब यहाँ पे देखिए आ, इसको थोड़ा सा साइन कॉस में ही बदल लेते हैं। तो one by sec theta, sorry sec theta मतलब क्या होगा, one by cos theta, cosec means होता है वन बाय साइन थीटा, ये हो जाएगा। ब्रैकेट क्लोज रखिए। अब यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो आप जानते ही हैं, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा a square plus b square plus two a b, तो two sine theta into cos theta, इधर माइनस वन है तो माइनस वन डाल दीजिए, ओके। अब देखिए इसका थोड़ा सा इसको भी एलसीएम ले लेते हैं, तो इसका एलसीएम जो है आपको साइन कॉस थीटा एलसीएम हो जाएगा। ऊपर में डिवाइड करिएगा तो कॉस कॉस कैंसिल होने के बाद ऊपर में हो जाएगा साइन थीटा, आप प्लस क्या हो जाएगा आपको कॉस थीटा, ठीक है, ये प्लस है, ओके, ये हो गया।
इधर जो है आपको आ, आप बिग बिग ब्रैकेट को आप हटा सकते हैं। अब यहाँ देखिए sine square theta plus cos square theta, इसका वैल्यू वन होगा क्योंकि ये एक आइडेंटिटी है। Sine square theta plus cos square theta, इसका वैल्यू वन हो जाएगा, वन होगा ना, वन डाल देंगे। आप plus two sine theta into cos theta, ठीक है, इधर माइनस वन, माइनस वन जो है वो डाल दिए। अब प्लस वन और माइनस वन ये तो कैंसिल आउट हो गया, ये क्या हो गया, कट गया। अब जरा देखिए गौर करिए, यहाँ पे आपको क्या बच गया, इधर बच गया आपको साइन थीटा, साइन थीटा और प्लस कॉस थीटा, और नीचे में है फिर sine theta into cos theta, okay, cos theta into इधर बच गया आपको two sine theta into cos theta, bracket remove. अब ये sine theta into cos theta ये कट गया, यहाँ इंटू है, ऊपर में बच गया आपको sine theta into cos theta into sorry sine theta plus cos theta, ये ये क्या है, प्लस में है, तो इसको लिख लेते हैं थोड़ा सा। देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, two into two into sine theta plus cos theta, ये बच गया न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में तो कैंसिल आउट हो गया, वन बच गया। अब जरा देखिए two into sine theta plus cos theta ये गिवन है, इसका वैल्यू कितना है, sine theta plus cos theta का वैल्यू एम है, तो टू के जगह एम डाल देंगे तो क्या निकल गया, टू एम निकल गया। अब देखिए अब एल एच एस को हम क्या किए, सॉल्व किए, एल एच एस को सॉल्व कर देंगे करते गए, फिर यहाँ पे एक जगह फिर हमको sine theta plus cos theta के जगह पे एम पुट कर दिए, तो ये आपको R H S two M निकल गया, ठीक है। अब नीचे लिख देना है hence hence n into m square minus one is equal to two m, ठीक है, प्रूव्ड। ओके, तो होप कि आप इस चीज़ को समझ गए होइएगा। Thank you.